हम सब ही जानते हैं कि इंडियन मैन को फैशन की कुछ खास समझ नहीं है तो आज हम कुछ ऐसी बातें समझेंगे जिससे हमें डे टू डे कपड़े पहनने में मदद मिलेगी तो पहली चीज जो होती है वो होता है ट्रेंड ट्रेंड क्या होता है? ट्रेंड वो होता है जो आता है और जाता है जैसे कि आजकल skinny denim fashion में हैं हो सकता है उसके बाद bell bottom denim आ जाजाएं फिर उसके बाद loser cargo denim आ जाजाएं तो वो ट्रेंड है वो आएगा या जाएगा फरक नहीं पड़ता Second, fashion क्या होता है? fashion वो होता है जो fashion designers बनाते हैं रोहित बाल, गौरव गुपता, सत्य पॉल, यह बड़े बड़े डिजाइनर्स है और जो कुछ भी अपने रैम शोर्स पे या अपने डिजाइनर स्टोर्स में रखते हैं वो होता है फैशन तीसरी चीज़ जिसके लिए मैं यहाँ पर हूँ आपकी हेल्प के लिए वो होता है स्टाइल, अब स्टाइल क्या होता है स्टाइल वो होता है जो आप अपनी परसनालिटी को समझने के बाद ट्रेंड और फैशन में से पिक करते हैं और अपने डे टुडे वेर में यूज करते हैं जैसे कि मैं स्किनी डेनिम्स पसंद नहीं करता, मुझे स्ट्रेट डेनिम्स पसंद है तो वो मेरा स्टाइल है, मुझे अंदर गंजीज और उसके उपर एक लेर्ड शिर्ट, ये पसंद है, तो ये मेरा स्टाइल है तो आप अपनी personality के हिसाब से अपने आपको समझते हो अपने profession को समझते हो अपनी location, locality आप जिन लोगों के साथ उठते बैठते हैं इन सब चीजों को समझने के बाद अपनी lifestyle को conclude करते हैं उस wardrobe में जो आपकी professional, personal life के लिए helpful हो आपको ढंग से portrait कर सके society के सामने वो होता है style और उसी चीज के लिए मैं आपके साथ यहां पर जुड़ा हूँ आज के लिए इतना ही, see you again, think before you wear